अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Responsibilities of Youth, जो कि एक फ़ेमस स्पीच है Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah की, जो कि उन्होंने डिलीवर की थी ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च 1948 में ढाका यूनिवर्सिटी में कन्वोकेशन सेरेमनी के दौरान। बेसिकली ये चैप्टर के पी के पेशावर बोर्ड के इलेवेंथ स्टैंडर्ड की बुक के अंदर चैप्टर की फॉर्म के अंदर है, जिसमें Quaid-e-Azam की स्पीच के कुछ मेन पार्ट्स लिए हुए हैं और उन्हें डिस्कस किया हुआ है। इस स्पीच को डिस्कस करने से पहले हम ये देखेंगे कि टाइटल Responsibilities of Youth किस चीज़ को सजेस्ट कर रहा है, किस चीज़ को डिफ़ाइन कर रहा है, और इसके साथ साथ ये भी कि ये हमारे इलेवेंथ स्टैंडर्ड की बुक के अंदर क्यों है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है और इससे हमें क्या सबक मिलता है, क्या सीखने को मिलता है। ओवरऑल ये कि आपकी बुक के अंदर इस चैप्टर का होना क्या अहमियत रखता है। अब सबसे पहले टाइटल को देखते हैं और टाइटल से पहले टाइटल की अहमियत को देखते हैं। टाइटल क्यों होता है? आपने समरी के बारे में पढ़ा होगा, समरी क्या होती है। समरी एक खुलासा होता है, निचोड़ होता है सारे ओवरऑल चैप्टर का या किसी भी पैराग्राफ का, लेसन का, स्टोरी का, जो कि हमें सारी स्टोरी को निचोड़ कर कुछ चंद अल्फाज में, चंद सेंटेंसेस में हमें पूरी बात समझा देता है। इसी तरह फिर प्रेसी होती है, प्रेसी वन थर्ड होता है। लेकिन टाइटल क्या होता है? टाइटल वो एग्जैक्ट वर्ड्स होते हैं जो कि हमें दो या चार या पांच वर्ड्स होते हैं जो कि एग्जैक्टली हमें बताते हैं कि ये चैप्टर या ये बुक या ये स्टोरी किस चीज़ को डील कर रही है, किस चीज़ के बारे में बता रही है। अब जब हम इस टाइटल को देखते हैं तो हमारा जहन, हमारे जहन में दो चीज़ें आती हैं, प्रिडिक्शंस होती हैं कि Responsibilities of Youth, या तो ये हो सकता है कि आजकल जो हमारी यूथ है उसके ऊपर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उसे डिस्कस किया हुआ है, या ये क्योंकि ये हिस्ट्री से ली हुई है, ये पुरानी एक स्पीच है, तो इसके अंदर उस वक्त के यूथ के बारे में बताया जा रहा है। अब ये जो एलिमेंट हैं ये as a student of the eleventh standard हमें ये बातें पहले से जहन में एज अ प्री रीडर रखनी चाहिए कि इस चैप्टर के अंदर इस चीज़ के बारे में बताया जा रहा है। अब मेन चैप्टर की तरफ आते हैं तो इस चैप्टर का स्टार्ट स्पीच की फॉर्म में ही होता है और स्पीच जैसे फॉर्मल होती है कि आप जब स्टेज पे जाते हैं, आप जब लोगों के सामने जाते हैं तो आप जाके सबसे पहले शुक्रिया अदा करते हैं, अपना ग्रेटिट्यूड शो करते हैं। तो उसी तरह Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah ने स्टार्ट लिया और स्टार्ट लेते ही उन्होंने एक्सक्यूज़ पेश किया कि मेरी आज की स्पीच, स्पीच बिल्कुल भी फॉर्मल स्पीच की तरह नहीं होगी जो कि कमेंसमेंट स्पीच होती है नॉर्मली।
और ना ही मेरी स्पीच का टॉपिक किसी एकेडमिक सब्जेक्ट से रिलेट कर रहा है, डील कर रहा है, जैसे साइंस, फ़िलासफ़ी, हिस्ट्री, आर्ट्स वगैरह जो कि स्कूल्स, कॉलेजेस में पढ़ाई जाती है। लेकिन चूँकि मैंने ये प्रपोज़ल ये एक्सेप्ट किया था कि मैं यहाँ पर आके एड्रेस करूँगा, तो मैं यहाँ पर आके इसलिए एड्रेस कर रहा हूँ। फिर वो कहते हैं कि मैं आज यहाँ पर as a head of the state आपसे बात नहीं कर रहा, बल्कि ऐसे बात कर रहा हूँ जिस तरह मैं आपका दोस्त हूँ या आपका बहुत ही करीबी जो आपका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है या आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचता है। फिर वो बताते हैं कि मैंने अपनी ज़िंदगी के अंदर जो भी काम किए हैं या जो भी काम करने के काबिल हुआ हूँ, मैंने उसे अपनी ड्यूटी समझ के किया है, जो कि हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है, लाज़िम है कि वो जो भी काम करें, जिस भी फील्ड में काम करें, जिसके लिए भी काम करें, तो वो ईमानदारी के साथ और बिल्कुल सेल्फलेस होकर काम करें। फिर वो सबको मुबारकबाद देते हैं कि आप सबको मुबारक हो, आप लोगों ने अपनी डिग्रीज़, डिप्लोमास वगैरह हासिल कर दी हैं और अब आप में से बहुत से ऐसे लोग हैं जिनकी ये स्कॉलरिस्टिक जो लाइफ थी, ये जो पढ़ाई वाली लाइफ थी, ये थ्योरेटिकल लाइफ थी, ये अब ख़त्म हो चुकी है और अब आप दहलीज़ पे खड़े हुए हैं कि आपने प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर इंटर होना है। वो उस वक्त की यूथ को इस बात का एहसास दिला रहे हैं कि आप बहुत ज़्यादा लकी हैं, आप अपने प्रीडेसर्स की तरह, अपने पहले लोगों की तरह नहीं हैं जो कि एक ग़ुलाम मुल्क के अंदर अपनी ज़िंदगियों का आगाज़ करते थे, बल्कि आप जिस ज़िंदगी के अंदर, जिस स्टेट के अंदर सॉरी अपनी लाइफ का, प्रैक्टिकल लाइफ का आगाज़ ले रहे हैं, स्टार्ट ले रहे हैं, वो एक इंडिपेंडेंट स्टेट है, आपकी अपनी स्टेट है। इसके साथ साथ वो नौजवान नस्ल को इस बात की भी याद दहानी दिलाते हैं कि जैसे ये आपकी अपनी स्टेट है तो इसी तरह इस स्टेट के बहुत से फ़राइज़, बहुत से काम, बहुत सी ज़िम्मेदारियाँ आपके ऊपर आयद होती हैं जो आपने और आपके फ़ेलो जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने समझनी है। फिर वो आज़ादी की अहमियत के बारे में बताते हैं और ये बताते हैं कि किस तरह हमने पाकिस्तान को हासिल किया, किस तरह हमने ग़ुलामी की ज़ंजीरों को तोड़ा और ये बताते हैं कि आप आज़ाद हैं। और फिर उसके बाद आज़ाद के बाद आज़ादी का मतलब बताते हैं कि आज़ादी का मतलब ये है कि आप आपके पास बराबर के हुकूक हैं, आपके पास फैसिलिटीज़ हैं, आपके पास राइट्स हैं, लेकिन आज़ादी का हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि आप अपनी मर्ज़ी से जो भी चाहें, जो भी करना चाहें वो करें, बजाय बग़ैर ये सोचे हुए कि आपके करने का किसी और के ऊपर क्या असर पड़ेगा। इस स्पीच के अंदर बेसिकली यूथ को उनकी Responsibilities के बारे में बताया जा रहा है। इसके बाद कहते Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah कहते हैं कि अब हमें जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वो ये है कि हमें अपने अंदर कंस्ट्रक्टिव स्पिरिट पैदा करनी है, चीज़ों को जोड़ना है, बनाना है, रन करना है। हमें अपने अंदर जो पहले मिलिटेंट स्पिरिट थी, जो लड़ाई जंगों वाली, जज्बे वाली, जुनून, जुनूनी किस्म की स्पिरिट थी, उसे ख़त्म करना है, उसे चेंज करना है और हमें कंस्ट्रक्टिव स्पिरिट चाहिए क्योंकि फ्रीडम के लिए फ़ाइट करना, जेल में जाना बहुत आसान है, लेकिन एक गवर्नमेंट को रन करना बहुत मुश्किल काम है। इसके साथ साथ वो बताते हैं कि मैं आप लोगों को बहुत से ऐसे मसाइल, ऐसी मुसीबतों के बारे में बताता हूँ जिन्हें हमने ओवरकम किया है, जिन्हें हमने गुजार लिया है, पीछे छोड़ दिया है और बहुत से ऐसे मसाइल जो कि मज़ीद अभी हमने आगे फ़ेस करने हैं। फिर वो बताते हैं कि पंजाब और दिल्ली होलोकास्ट के बारे में कि जब पाकिस्तान वजूद में आया तो बहुत से हमारे दुश्मनों ने कोशिश की कि किसी तरह ऐसे काम किए जाएं, ऐसे मसाइल पैदा किए जाएं जिससे पाकिस्तान कमज़ोर हो जाए और दोबारा हिंदुस्तान में ज़म हो जाए। अब पंजाब और दिल्ली होलोकास्ट में ये हुआ था कि हज़ारों लाखों लोगों को बेघर कर दिया गया था, उन्हें मार दिया गया था और तकरीबन पचास लाख से ज़्यादा लोग एक हफ़्ते के अंदर अंदर पाकिस्तान आए थे, जो कि एक बहुत बड़ी अमाउंट है। और अगर पाकिस्तान के अलावा भी कोई वेल इस्टेब्लिश कंट्री भी हो, उसके लिए भी एकदम से इतने ज़्यादा लोगों को संभालना, उनकी हेल्थ फैसिलिटीज़, उन्हें रिहेबिलिटेशन देना, ये सब बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। लेकिन पाकिस्तान ऐसे हालात में झुका नहीं, डरा नहीं, पीछे नहीं हुआ, बल्कि पहले से भी ज़्यादा उभर के सामने आया। इसके साथ साथ और भी बहुत से मसाइल थे, जैसे तकसीम के बाद हर चीज़ बराबर तकसीम होनी थी, मिलिट्री, कैश बैलेंसेस, सब चीज़ें, लेकिन हर चीज़ के अंदर कहीं ना कहीं मसला रहा और पाकिस्तान ने ऐसे मसाइल को डट के फ़ेस किया और आगे भी बहुत से ऐसे मसाइल आने हैं। तो यूथ से वो मुखातिब होकर कह रहे हैं कि आप मुल्क का असासा हैं, आप लोगों ने मज़बूत रहना है, आप लोगों ने सिंसियर रहना है, आप लोगों ने अपनी स्टडी से सिंसियर रहना है, अपने आप से सिंसियर रहना है, अपने पेरेंट्स से सिंसियर रहना है और फिर अपनी स्टेट से सिंसियर रहना है, क्योंकि अब मुल्क को चलाना आपकी ज़िम्मेदारी है। फिर Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah तीन चीज़ों से के बारे में बताते हैं कि उनसे आप लोगों ने हमेशा बाखबर रहना है, उनके बारे में जानना है। सबसे पहले ये कि हमारे दरमियान जो दुश्मन अनासिर लोग हैं उनसे बाखबर रहना। दूसरा ये ऐसे लोग जो कि हमारा फ़ायदा उठाते हैं, अपने आप को सर्वाइव, अपनी सर्वाइवल के लिए हमें यूज़ करते हैं। यहाँ पर वर्ड यूज़ किया हुआ वीड का, तो वीड बेसिकली ऐसी फ़सल होती है, फ़सल के दरमियान ऐसी जड़ी बूटियाँ होती हैं जो हमारी फ़सल को कमज़ोर करती है। तो यहाँ पर ये कहा हुआ है कि ऐसी, ऐसे अनासिर जो हैं, ऐसे लोग जो हैं, उन्हें पहचानना है जो कि हम हमारा फ़ायदा उठाते हैं, हमारे दरमियान रहते हैं अपने सर्वाइवल के लिए। उन लोगों को पहचानना है और उन लोगों को निकाल के फेंक देना है। और तीसरा ये उन लोगों को पहचानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो सिंसियर लोग हैं, जो कि स्टेट की वेलफेयर के लिए हार्ट से, अपने सोल से काम करते हैं, सेल्फलेसली और ऑनेस्टली काम करते हैं, ऐसे लोगों को भी पहचानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उनकी कदर करना ज़रूरी है। इसके साथ साथ वो एक और मसला बताते हैं कि शुरू से हमारी ये मेंटेलिटी बन गई है, जब हिंदुस्तान था वहाँ पर मुसलमानों को कोई अच्छी पोस्ट वगैरह नहीं मिला करती थी, तो तब से एक मेंटेलिटी बन गई कि हर बंदा इस चीज़ के पीछे लगा रहता था कि उसकी गवर्नमेंट जॉब लग जाए, और जब गवर्नमेंट जॉब लग जाती तो वो कहता कि बस मेरी ज़िंदगी का मकसद पूरा हो गया या मैंने जो भी हासिल करना था वो हासिल कर दिया। तो इस मेंटेलिटी के बारे में बता रहे हैं कि अब हमारा एक नया कंट्री है और इसके अंदर हर चीज़, हर फील्ड के अंदर नई नई चीज़ें, नई नई इन्वेंशंस, नई नई क्रिएशन हो रही हैं, नए बिजनेस स्टार्ट हो रहे हैं। तो अब हमने वो पुरानी मेंटेलिटी वो चेंज करनी है कि हमें गवर्नमेंट जॉब चाहिए, इस चीज़ के पीछे भागना नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट भी अब सिर्फ कुछ लोगों को हायर कर सकते हैं। अगर पाँच हज़ार लोगों को हायर कर सकते हैं और पाँच लोगों ने अप्लाई किया तो पाँच लाख लोगों में से सिर्फ पाँच हज़ार सेलेक्ट होंगे, और जो बाकी लोग जो सिलेक्ट नहीं हो पाएंगे फिर उनका दिल एक किस्म का टूट जाएगा और उनका अपनी लाइफ के ऊपर से, अपनी एम्स ड्रीम्स के ऊपर से यकीन हट जाएगा और वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो जाएंगे। तो अब हमें क्या ज़रूरत है, इस चीज़ की ज़रूरत है कि हम उस मेंटेलिटी से बाहर निकलें और बजाय इसके कि गवर्नमेंट जॉब्स के पीछे भागने के हम न्यू फील्ड्स को तलाश करें, उनमें जाएं, उनमें काम करें, उन्हें एक्सप्लोर करें, क्योंकि वो हमारे लिए भी बेहतर हैं और साथ साथ हमारी स्टेट के लिए भी बेहतर हैं। फिर यहाँ पर वो एग्जांपल्स देते हैं कि अगर मैं बीए और एमए पास लोग जो कि गवर्नमेंट जॉब्स जिन्हें मिल जाती है, वो क्लर्क वगैरह लग जाते हैं, उन्हें मैं कंपेयर करूं ऐसे लोगों के साथ जो कि सिर्फ टैक्सी चला रहे हैं या फिर कोई वेल वेल ऑफ फैमिली में काम कर रहे हैं, वो एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनकी निस्बत जो कि गवर्नमेंट जॉब्स कर रहे हैं। इसी तरह वो एग्जांपल देते हैं कि मेरा एक जानने वाला था जिसकी गवर्नमेंट जॉब थी और वो गवर्नमेंट जॉब में two hundred rupees per month earn कर रहा था, लेकिन चूंकि उसने बैंकिंग पढ़ी हुई थी तो उसने उस वक्त अपनी गवर्नमेंट जॉब छोड़ दी और वो बैंकिंग में गया और अब कुछ चार साल के अंदर वो पंद्रह सौ महाना कमा रहा है और अब वो उस बैंक का मैनेजर है। अब ऐसी मिसाल देने का मकसद ये है कि हम अपने दिमाग को और अपनी लाइफ को, अपने एम्स को ब्रॉडर सेंस में सोचें और अपने एम्स ऐसे सेट करें जो कि हमारे लिए भी बेहतरीन हो और हमारी कंट्री के लिए, हमारी नेशन के लिए, हमारी स्टेट के लिए भी हों। और फिर वो इस स्पीच का इस तरह एंड करते हैं कि मैं मैंने जो बातें करनी थी, जो डिस्कस करना था वो मैं डिस्कस कर चुका हूँ और अब उम्मीद करता हूँ मैं आपसे कि आप इन बातों पर, इन टर्म्स पर सोचेंगे और इन पर अमल करेंगे। ये जो हमने डिस्कस किए ये तो एक एस्पेक्ट है, ये तो एक स्पीच है, लेकिन आपकी इस बुक के अंदर इस स्पीच का होने का मकसद ये है कि आप यूथ हैं, आप स्टेट का, इस नेशन का एसेट हैं, आप असासा हैं। कल को आपने इस मुल्क को, इस कौम को संभालना है, इसकी ज़िम्मेदारियों को संभालना है। बेशक पचहत्तर साल गुज़र चुके हैं, लेकिन अभी तक लोगों की वही मेंटालिटी है। सबकी कोशिश होती है कि गवर्नमेंट जॉब्स के पीछे जाना है, उसी के पीछे लगे हुए हैं। हर कोई अपनी फैसिलिटीज़, अपनी ज़िंदगी में लग्जरी तक सोचता है, बाकी स्टेट या अपने मुल्क के बारे में अपनी ज़ात से हट के कोई बहुत कम ही कोई ऐसा होता है सोचता है। तो ये हमारी यूथ को एक किस्म का मैसेज दिया जा रहा है कि हमारे एक बेहतरीन लीडर Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah की बातों से हमें सीखना चाहिए, उन्हें अपना रोल मॉडल सेट करके, उन्हें अपना आइडियल सेट करके, उनकी बातों से हमें सबक सीख कर अपनी लाइफ को भी सुधारना चाहिए और साथ साथ अपनी कंट्री को बेहतरीन बनाने की कोशिश करनी चाहिए। उम्मीद है आपको इस टॉपिक की समझ आ गई होगी, इस चैप्टर की समझ आ गई होगी। अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching.